जैहिन बुंदेलखन न्यूस 24 में आप सभी का स्वागत है न्यूस रूम से मैं खुशी हायारण बुंदेलखन के जासी जिले के प्रेम नगर थाना छेत्र में लिविंग रिलेशन्शिप में रह रही युवती की पथर से कुचल कर निर्मम हत्या कर दी गई उसका शब खुण से लटपत मिला शब को कबजे में लेकर पुलिस ने अग्रिम कारेवाई शुरू कर दी है जासी जिले के प्रेम नगर थाना छेत्र के अंतरगत क्रिशना नगर में लगभग 35 वर्षे नसरीन की पथर से कुचल कर निर्मम हत्या कर दी गई थाना प्रिभारी की मताबिक नसरीन की बेटी और वहां मौजूत लोगों का कहना है कि मृतिका की काफी समय पहले इकबाल नाम के युवक से शादी हुई थी शादी के बाद नसरीन ने एक बेटी को जन्म दिया किनी कारणों से नसरीन ने अपने पती इकबाल को छोड़ दिया इसके बाद मजदूरी कर अपना और अपनी बेटी का भरन फोशन करने लगी इसी दोरान उसकी मध्य प्रदेश के दतिया जिले में रहने वाले एक युवक से मुलाकात हो गई मुलाकात के बाद उनके बीच में नस्दीकिया बढ़ गई और वह लिविन रिलेशन्शिप में रहने लगे वर्तमान में वह जहासी के प्रेम नगर थाना छेतर के अंतरगत बौद विहार में किराय से आरोपी युवक के साथ रह रही थी आधारकाट के अनुसार नस्रीन जनपत जालाउन की रहने वाली है मृतिका की बेटी के अनुसार रातरी में दोनों के बीच किसी बात को लेकर जगड़ा हुआ जगड़ा इतना बढ़ गया कि आरोपी ने नस्रीन पर पत्थर से हमला कर दिया जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई सूचना पर पहुँची पुलिस ने पंचनामा भर शफ को कबजे में लेकर पोश्माटम के लिए भेज दिया है मकान मालिक है यह कौन थी जिसका मडर हुआ किराय से रहती है क्या नाम था इसका इसका नस्रीन नाम था क्या करती थी यह इसके पती एगियर एक वाल था है कहा पर हैं थोड़ मांगे कहा की रहने वाली ती है यह ने वाली पो इनके पती ने मकान बेद दिए तो जे अलग रहने लगे तो यहां पर जे किन लगे हम बगल में रहते हैं तो यहां मकाम दे दो तो हमने लेवर के बज़े से दे दिया तो हत्या है कितने बज़े हुई काई से हुई है जो पत्थर से हुई है जो इनके साथ में एक लेवर वाला रहता था था बलवी नाम का उसने जे संग में रहते थ तो वो निए से जगड़ा हुगा उनी ने कई तो किस ने किया इसके कि पती ने ने पती से तलाख मतलब छोड़ चुटे जे बलवीन ने की इसके कितनी उमा रहती इस महलेगा की 35 के लगभवग उपने वाली ये जहांसी की थी कि जहने वाली थी माय का इसका जालौन के पास अच्छा बगरेक की है तो ये कितने वजे क्या करी हुई है कुछ जानकारी हुई है मुझे तो साड़े चार पांच बजे फॉन पहुंचा घर पे तो मैं तुरंत आया देखा तो यहां पर जे हाल है तो हमने फुलिस को सूचना दे दी ये कब से रह रह रही थी यहां पर दो साल से रह तो बज़ गोच मालव है कल साम को हुई थी कितने वजे रात को हुई थी नहीं मारा पत्तर कितने वजे मारा इसको चार बजे मारा था सुबह चार बजे हां अच्छा ठेक